नमस्कार दोस्तों, सरोज किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे बहुत ही हेल्दी और टेस्टी लगने वाला यह पालक का पूरी इसे बनाने में हम बहुत जादा महनत भी नहीं लगती और यह सबको बहुत पसंद भी आती है तो इसे बनाने के लिए हम लेंगे आधी किलो पालक के पत्ते जिसके डंटी को तोड़ के अच्छे से धोलेंगे गर्म पानी में हम पालक के पत्तियों को डाल देंगे और गैस का फिर्म आफ कर देंगे खीर अच्छे से जब गर्म पानी में धुल जाये तो इसे हम चन्नी में छान लेंगे और साथ ही हम इसे ठंडे पानी में धुलेंगे ताकि पालक के पत्तों का कलर चींज ना हो अब हम देंगे गर्म पानी में धोये हुए पालक के पत्ते, 10 बाराया लहसुन की कनिया, 8 दस हरी मिर्च, धनिया पत्ता, आलू बाले हुए मैस किये हुए 2 चम्मच, जीरा अब हम जीरा, लहसुन और हरी मिर्च को ग्राइंडर के जार में ढाल देंगे और साथ में गर्म पानी में धोये हुए पालक के पत्तों को भी हम ग्राइंडर के चार में ढाल के इसका स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे आटा गूतने के लिए हम लेंगे आदा किलो आटा, मैस किये हुए आलू, मंग्रेल, अजवाइन, धनिया पत्ते, कटे हुए, रिफाइन डॉय, नमक स्वाद अनुसार और साथ में पालक के पेस्ट अब हम आटे में मैस किये हुए आलू डाल लेंगे, धनिया पत्ता डालेंगे, मंग्रेल डालेंगे, और अजवाइन को हम हाथों में लेके दूने हाथों के मदद से इसे अच्छे से मसल लेंगे ताकि आटे में इसकी खुस्वू अच्छे से आए अब हम नमक स्वादनों सार डाल लेंगे, मैंने यहां देट चम्मच लगबग डाला है और साथ में तीन या चार चम्मच टिफाइन तेल डाल लेंगे, और अब पालक का पेस्ट पर डाल लेंगे, अब आटे को हम अच्छे से मिला लेंगे, अगर पानी की जरूरत पड़ है, अब हम इसे रेस्ट के लिए 10 मिनट छोड़ देंगे, तो यह 10 मिनट बाद यह और स्मूध हो चुका है, अब इसमें हम दो चम्मच डिफाइन डालेंगे, और इसे अच्छे से मिला लेंगे एक बार, यह जब अच्छे से मिल जाए तो हम इसके छोटी-छोटी पूरिय Bowl के साइस की लोघर काटेंगे और पर्थन की मद er से इसे हम अच्छे से पेल लेंगे और दूसरे साइड माइज के तेल बीचादें गर्मते। टब तक हम अपनी फूरिया पेल लेंगे तो हमारी पूरिया बिल चुकी है तो अब हम आतों की मदद से चेक कर लेंगे googें यानी इसके बास हुआ हम एक एक कर और की पूरिया डालते गाएंगे पूड़ी डालने के बाद फिलका चम्मच की मदग से प्रेस करेंगे और पलेट लेंगे यह बहुत ही अच्छे से पूलती है हमारी पूड़ीया फूल गए है तो इसे अब हम दोनों साइक से अच्छे से पता लेंगे तेल बहुत जादा गंद नहीं होना चाहिए करना पूड़ीया जल जाएगी और फूलेगी भी नहीं तो बारी बारी से हम अपनी सारी पूड़ीयों को ऐसी डालेंगे और सारी पूड़ीया फूल कर बहुत अच्छे से तयार हो रही है देखिए हलका सब चमच के मदद से प्रेस करने पर यह कितने अच्छे से फूल जाएगी तो यह जब फूल जाए तो इसे दोनों और से पका लेंगे और एक एक करके निकालते जाएंगे इसी प्रकाय से आप सारी पूड़ीयों को छानते जाएं और इसे अपने मनपसंद सबजी या चटनी भी से खाएं या फिर आप सौस से भी खा सकते हैं तो हमारी पूड़ीया तो बनकर तयार है आप भी इसे एक बार जरूर ट्राइ करें यह खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है जाज से फुली हुई है यह साथ में सॉंफ्ट भी है तो आप इसे ट्राइ करें और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सेयर करना ना दूले तैंक यू